आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर आज हम लोग बात करेंगे बिहार की उन साथ सीटों की बारे में जहां इंडिया गटबंदन के घटक दलों के बीच ये पेच फसा हुआ था कि कौन सी पार्टी किस सीट से चुनाव लड़ेगी आपको बता दे कि सूतर से खबर आ रही है कि इंडिया गटबंदन के घटक दलों के बीच इन साथ सीटों को लेकर आपसी सेमती बन गई है कि कौन सी पार्टी किस सीट से चुनाव लड़ेगी उन साथ सीटों में पहला नाम आता है पूर्वी चंपारण लोकसवा सीट का जहां कांग्रेस और भार सीट फसा हुआ था लेकिन अब यह तै हो गया है कि इस सीट से राज़त ही चुनाव लड़ेगी खाबर है कि यहां से राज़त के तरफ से जय प्रकाश यादव चुनाव लड़ सकते हैं तीसरा नाम आता है जमूई लोकसवा सीट का जहां काफी मशक्कत के बाद यह तै हो गया है कि इस सीट से भाग पमाले ही चुनाव लड़ेगी चौथा नाम आता है कारा कार्ट लोकसवा सीट का जहां राजद और जेडियू दोनों द्वारा मजबूत दावेदारी पेश किया गया था लेकिन अब यह निड़ने हो गया है कि सीट से जेडियू ही चुनाव लड चुनाव लड़ेगी सात्वा नाम आता है पश्मी चंपारन लोकसवा सीट का जहां राजद और जेडियू के बीट इस सीट को लेकर खीशतान चल रही थी लेकिन अब यह इस पश्ट हो गया है कि सीट से राजद ही चुनाव लड़ेगी वैसे यही था वैस साथ विवाद सीट जिसको लेकर अब यह इस पश्ट हो गया है कि कौन सी पार्टी कहां से चुनाव लड़ेगी वैसे इस वीडियो पर आपकी क्यारा है कमेंट बॉक्स में ज़रू लखें और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब सब्सक्राइब करना ना बुल